हलो दोस्तों, हमारी बेलोंट में आप सब का स्वागत है और जो है, मैं आप सबको आज मतलब सास, बहु और सासूर, मा, बाप को रिलेक्शन से लेकर जो है, आप सबको हम कुछ बताना चाहते हैं उनहीं के बारे में बात करेंगे तो प्लीज हमारी बात को आप लोग समझिएगा और अगर समझ में आये तो अच्छा कमेंट करिएगा अगर नहीं समझ में आयेगा तो बूरा कर देना कोई बात नहीं है उतना टिंसन नहीं है पर कोई-कोई लोग है कि जो मतलब तो सही जानते नहीं है उसको सही पहचानते नहीं है फिर भी जो है अगर अच्छा से नहीं समझ पा रहे हो तो उसका गलत कमेंट नहीं करना चाहिए अपने घर में भी देख लो बहन है बीबी है अगर मालोक कल कव वो भी अपने घर गई और उसको नहीं मिल रहा है मान समान तो आप क्या करोगे दूसरों के घर जहकने से अच्छा है कि पहले खुद के घर देख लो कि हमारे घर में, हमारे परिवार में क्या हो रहा है और जहां तक मतलब मेरे वीडियो का सुवाल है कि मैं अपने परिवार का पहले मान समान करूँ फिर दूसरों को बताँ तो जहां तक मैं जानती हूँ कि मैं अपने परिवार का मान समान हमेशा करती हूँ हमारे पास एक बेटा है एक बहु है बहु तो बहु को हम कभी बहु समझे नहीं उसको बेटी ही समझते हैं और क्योंकि हमारे कोई बेटी नहीं थी बस सुनील ही था और जब से वो आई है हमको बेटी की कमी महसूस हुई नहीं तो हम कैसे यह सोच लें कि हम उसको मान समान देने में कोई कमी रख रहे हैं अगर कमी रख रहे हैं कुछ तो हमको वो खुद ही कहती कि हाँ हम जो है उसका मान समान नहीं कर रहे हैं या मतलब उसको खुद नहीं रख रहे हैं तो उसको खुछ सिकाइद करना चाहिए हमको खुछ सिकाइद करना चाहिए दूसरों की सिकाइद करने से कुछ नहीं होता अगर दूसरा कोई सिकाइद करेगा तो उसमें परिवार में तनाव पैदा होगा और परिवार बिखर जाएंगे बरबाद हो जाएंगे उससे कुछ नहीं होगा हम लोग चाहें अगर कि कुछ चीज हासिल कर लें तो उससे कुछ नहीं हासिल होगा पर दोस्तों जो है हम हमारे माबाप हमको मारते हैं पीड़ते हैं फिर भी दुलार करते हैं तो क्या वही चीज अगर हमारे सास कर रही है ससुर कर रहे है क्या वो बूरे कर रहे है कसता ही नहीं वो भी कहीं न कहीं उनका प्यार उसके अंदर छुपा है तब वो कर रहे है कहीं गलत देखेंगे या गलत सुनेंगे तब जाके वो बोलेंगे या नहीं बोलेंगे फिर भी सास तो थोड़े देर के लिए वो मतलब यह सोचेगी अगर हम बोलेंगे तो कहीं उनको बूरा ने लग जाए पर मा नहीं सोचेगी मा तुरंत उसको डाटेगी बोलेगी मार भी देगी चाहे वो कितनी भी बड़ी बड़ी बड़ा बच्चा हो जाए पर उसका कोई गलत आर्थ नहीं निकालता है क्योंकि वो मतलब खुद की माबाप होते हैं उनको पैदा किये रहते हैं इसलिए उसका गलत आर्थ कोई नहीं निकालता है अगर वही चीज सास कर देगी ससूर कर देगा तुरंत उसके उपर तुरत आप जेक्शन लगा देंगे लोग की बहु की जो है मान समान नहीं कर रहे हैं बहु को मानते नहीं हैं चाहे वो कितना भी मालने कितना भी मैं अपनी बहु को बेटी मालनू या मतलब क कुछ भी कर लूँ पर जो है कोई यह नहीं समझेगा कि यह मतलब अंदर की फीलिंग से कुछ कर रही है कोई नहीं समझेगा और वही अगर उसका थोड़ा से अगर माबाब कर देते हैं तो लोग उसका कोई बुरा नहीं मानते हैं कोई अर्थ नहीं निकारते हैं तो दोस्तो मेरा मतलब ज्यादा कुछ कहने का जरूरत नहीं है पर कुछ लोग हैं जो है कि मतलब उनको लगता है कि मैं अपने अपना परिवार अच्छे से नहीं देख रही हूं अच्छे से नहीं समाल रही हूं तो अगर जो लोग कह रहे हैं जो लोग मतलब जो लोग क्या कोई कोई है एसा बात नहींँ है कि सब लोग हैं पर जो है मैं तो यही कहती हुँ जुझे दोस्तों पहले उसकी सच्चाई जानो इसके बाsed बाद किसी को ऊपर उखाऊ बिना सच्चाई जानी किसी को ऊपर हाथ नहीं उखाना चाहिए उसके उपर अगर तुम पहई दोस्तों हम यहीं कहेंगे कि कुछ भी किसी को कहो बहुत ही सोज और समझ के कहिए तोर आज हमारे उपर परसन के उपर होगा तो यह स्लसिला कभी खत्म नहीं हो घो सिल्सिला हमेशाथ चलता रहेगा चलता रहे गा लाग समझा कि अपनी मतलब करां कर दिall कि उनके दिमाग में पहले सी कचड़ा भरा है तो उनको समझ में आए गहीं नहीं तो हमारी पक्वानाने से कोई बात नहीं है को इसका कोई अर्थ नहीं निकलेगा पर तब ही मेरा मन नहीं माना, मैं जो है वीडियो बना दी तो बना दी डाल रही हूँ और जिसको अच्छा लगेगा लाइक करेंगे, नहीं अच्छा लगेगा तो नहीं लाइक करेंगे उसके हमें कोई परवान ही है, पर हम यही चाहते हैं, कि अगर चाहे वो बहु हो या बेटी हो उसे अपनी दिल से, अपनी तन मन से उसको चाहो, जितना बहु का हक है उतना बेटा का है, बेटा का जितना हक है उतना बहु का है, पर हाँ, दोनों अगर समझ बूच के रहेंगे, तो कुछ नहीं होगा, अगर दोनों का दिमाग अलग रहेगा, तो बहुत कुछ हो सकता है, इसलिए दोस्तों हम जादे बहुत बड़ी वीडियों हो जाएगे अगर हम बहुत जादा आप लोग को मतलब समझाएंगे या बताएंगे तो बहुत बड़ी वीडियों हो जाएगी तो बहुत बड़ी वीडियों को दीख नहीं पाएगा इसलिए हम बस यहीं पे समाप्त कर तो भगवान उसके साथ खुद बुरा करेंगे, मैं कुछ नहीं कहूंगी, बाइ दोस्तों, अगर हमारी वीडियो में बोलने से किसी को दुख हुआ होगा, अगर कोई परसानी होगी, तो उसके लिए मैं माफी चाहती हूँ, बाइ